टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में क्या पंद्रह खिलाड़ी हो सकते हैं, किन किन खिलाड़ी को मौका मिल सकता है, किन किन खिलाड़ी का किस्मत खुल सकता है और कौन पंद्रह खिलाड़ी होंगे खुद किस्मत कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेलने जाएंगे जून में, तो क्या पंद्रह खिलाड़ी हो सकते हैं गाइस? इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। हो सकता है यही फाइनल पंद्रह खिलाड़ी जो मैं बताने वाला हूँ, यही खिलाड़ी को सेलेक्ट किया जाए, यही खिलाड़ी को ऐलान किया जाएगा। हमको ऐसा लग रहा है कि यही पक्का हंड्रेड परसेंट है कि पंद्रह खिलाड़ी को मौका मिलेगा। अगर आपके पास गाइस कुछ है पंद्रह खिलाड़ी तो आप कमेंट कर सकते हो, अपना राय भी दे सकते हो। गाइस मेरा जो मेरा मानना और मैं जो देख रहा हूँ cricket Nepal team को जो मैं फॉलो कर रहा हूँ, हमको ऐसा लग रहा है कि यही पंद्रह खिलाड़ी Nepal team का ऐलान होगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए। गाइस इसमें संदीप लामिछाने को मैं रखूंगा। अब I hope Sandeep Lamichhane वापस आए, संदीप लामिछाने को खेलना चाहिए, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जाना चाहिए। लेकिन मैं संदीप लामिछाने को गाइस पंद्रह में नहीं रखूंगा, मैं संदीप लामिछाने को सोलह पे रखूंगा, ड्रॉप में रखूंगा, क्योंकि अभी पता नहीं है कि Sandeep Lamichhane T twenty world cup खेलने जाएंगे नहीं जाएंगे, उनका केस के वजह से। अगर संदीप लामिछाने नहीं जाएंगे तो नेपाल टीम को बहुत बड़ा झटका लगेगा, क्योंकि एक वो बहुत अच्छे खिलाड़ी है, नेपाल टीम को लगातार मैच जिताते हैं, क्योंकि लगातार नेपाल टीम मैच हार भी रहा है उनके ना होने की वजह से। तो संदीप लामिछाने I hope जाएं और नेपाल टीम मैच जिताएं, I hope उनका केस भी खत्म हो जाए। तो गाइस मैं शुरू करता हूं कौन कौन खिलाड़ी को मौका मिल सकता है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए। दस साल बाद क्वालिफाई किया Nepal team 2024 T twenty world cup जून में जो शुरू होने वाला है, उसका क्या पंद्रह फाइनल खिलाड़ी हो सकते हैं। तो गाइस वीडियो अच्छा तो लाइक भी करो, सब्सक्राइब भी करो, फॉलो भी करो। तुम्हारे वीडियो राम्रो लाग्छ तो लाइक भी गर्नुहोस्, फॉलो भी गर्नुहोस्, सब्सक्राइब भी गर्नुहोस्। बिना देरी के गाइस वीडियो शुरू करते हैं। देखिए गाइस रोहित पौडेल कैप्टन रहेंगे रहेंगे रोहित पौडेल कैप्टन है। उसके बाद देखा जाए गाइस तो मैं चार ओपनर को रखूंगा, इसमें चार ओपनर रहेंगे। अब किनको मौका मिलेगा किनको मौका नहीं मिलेगा वो तो अब जब मैच स्टार्ट होगा, जब वर्ल्ड कप आएगा तब प्लेइंग इलेवन में बात करेंगे। तो गाइस कुशल भुर्तेल, कुशल भुर्तेल को जाएंगे जाएंगे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेलने के लिए। आरिफ शेख भी जाएंगे जाएंगे वर्ल्ड कप खेलने के लिए, ओपनर हो गए। उसके बाद गाइस कुशल मल्ला नंबर चार, कुशल मल्ला, कुशल मल्ला को मौका मिलेगा क्योंकि ऑलराउंडर है, बैटिंग शानदार कर लेते हैं, बॉलिंग भी शानदार कर लेते हैं। नंबर पाँच पे गाइस दीपेंद्र सिंह एदी, दीपेंद्र सिंह एदी भी जाएंगे क्योंकि दुनिया का ऑलराउंडर देखा है तो बेस्ट ऑलराउंडर नेपाल के हैं दीपेंद्र सिंह एदी, तो इनको भी मौका मिलेगा हंड्रेड परसेंट ये जाएंगे क्योंकि यही प्लेइंग यही बन रहा है, पंद्रह खिलाड़ी बन रहे हैं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जो जाएंगे, जो स्क्वाड का ऐलान किया जाएगा। दीपेंद्र सिंह एदी भी मौका अपना जगह बनाने में कामयाब होंगे। नंबर छः पे संदीप जोहरा भी अपना जगह बनाने में कामयाब होंगे, वो भी अच्छा फॉर्म लगा हुआ है, वो भी अच्छा रन बना रहे हैं, तो इनको भी मौका मिलेगा, इनका भी किस्मत चमक जाएगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए। नंबर सात पे गुलशन झा, गुलशन झा ऑलराउंडर है, बॉलिंग और बैटिंग कर लेते हैं। टी ट्वेंटी में ऑलराउंडर बहुत जरूरी है नेपाल टीम को नहीं पूरा दुनिया में देखा जाए तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में टी ट्वेंटी में ले लो तो ऑलराउंडर ज़्यादा होते हैं, तो इसमें ऑलराउंडर ज़्यादा है, नेपाल टीम में भर के ऑलराउंडर है, तो इनको गुलशन झा को भी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेलने का मौका मिलेगा दो हज़ार चौबीस में। आठ नंबर पे अनिल कुमार शाह, अनिल कुमार शाह को मैं रख रहा हूँ और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप इनको लेके जाना चाहिए अनिल कुमार शाह को, क्योंकि ये अच्छे बैटिंग कर लेते हैं, यार ताबड़तोड़ बैटिंग कर लेते हैं और नेपाल टीम को ओपनिंग चाहिए कि ओपनिंग जो कोई अच्छा शुरुआत ले करके दे और ताबड़तोड़ बैटिंग करें, लंबे इनिंग खेले, तो इन पे वो कैपेबिलिटी है, इन पे वो जज्बा है, जुनून है, ये ऐसा पारी खेल सकते हैं, लंबे लंबे छक्के भी मार लेते हैं। तो अनिल कुमार शाह को मैं रखूंगा पंद्रह पे रखूंगा, उनको लाजिम लेके जाना चाहिए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में। नंबर नौ पे गाइस सोमपाल कामी, हर किसी को मालूम है सोमपाल कामी हार्दिक पांड्या बोलता हूँ, तो ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जाएंगे, इनको स्क्वाड में मौका मिलेगा, लेकिन इनको अपना जिम्मेदारी समझना पड़ेगा, बैटिंग और बॉलिंग से नेपाल को मैच जिताना पड़ेगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में। नंबर दस पे अपना जगह बनाने में कामयाब हो गया करण केसी। करण केसी को मौका मिलेगा, करण केसी को लेके जाएंगे क्योंकि एक्सपीरियंस खिलाड़ी चाहिए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में। ये एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जाके बॉलिंग और बैटिंग से परफॉर्म करे और नेपाल टीम को मैच जिताए, तो करण केसी भी अपना जगह बनाने में कामयाब होंगे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में। नंबर ग्यारह पे गाइस जो अब स्क्वाड का जो बन रहा है जो है अविनाश बोहरा, अविनाश बोहरा को मौका मिलेगा, लेकिन उनको समझना पड़ेगा टीम में इनका क्या रोल है, डेथ ओवर में बॉलिंग करें और फुलटास ना दे, यार्कर ज़्यादा ना फेंके। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अगर यार्कर फेंकने के चक्कर में फुलटास देंगे तो इनको बहुत मार पड़ेगा, लेकिन फिर भी इनका अपना जगह बनाने में कामयाब होंगे क्योंकि क्योंकि ये सब खिलाड़ी रेगुलर खेल रहे हैं, इनको मौका मिल रहा है। तो अविनाश बोहरा को भी मिलेगा मौका टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में खेलने के लिए, किस्मत चमक जाएगा ये लोग खिलाड़ी का। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में पहली बार खेलेंगे, दस साल बाद टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में क्वालिफाई किए हैं। तो नंबर बारह में guys Pradeep GC, Pradeep GC left hander गेंदबाज हैं, तो इनको मौका मिलेगा क्योंकि लेफ्ट हैंडर गेंदबाज बहुत जरूरी है, जो कि वेस्ट इंडीज और यूएसए में मैच होने वाला है, तो इनको मौका मिलेगा। लेफ्ट हैंडर गेंदबाज जो होते हैं उनको मदद मिलता है, पिच से भी मदद मिलता है और दूसरा टीम को भी बहुत डिफिकल्ट हो जाता है फेस करना, तो प्रदीप जीसी को लेके जाना चाहिए, इनको मौका मिलना चाहिए और जाएं तो बॉलिंग अच्छा करें और नेपाल टीम को मैच जिताएं। तो गाइस स्कोर जो मैं बता रहा हूं आप देख लेना, हंड्रेड परसेंट यही स्कोर ऐलान किया जाएगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए जून में जो होने वाला है। नेपाल टीम साउथ अफ्रीका, तो उसके बाद नीदरलैंड, श्रीलंका, बांग्लादेश से खेलने वाला है Nepal team. Vivek Yadav, Vivek Yadav finishing का रोल अदा कर सकते हैं, लेकिन हालिया उनका फॉर्म सही नहीं है, भाई उनको लेके जाया जाएगा। क्यों लेके जाया जाएगा? क्योंकि लगातार इनको खिलाया जा रहा है, लगातार इनको मौका दिया जा रहा है। जितने खिलाड़ी मैं बता रहा हूँ ये सब खिलाड़ी को लगातार मौका दिया जा रहा है, तो विवेक यादव को भी लेके जाएंगे और विवेक यादव को समझना पड़ेगा उनका टीम में क्या रोल है, क्यों उनको लेके जाएंगे। जब उनको मौका मिलेगा तो बॉलिंग बैटिंग से परफॉर्म करके देना पड़ेगा ताकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में नेपाल टीम एक मैच या दो मैच जीते, बड़ा उलट फेर कर दे। तो ये जो सब खिलाड़ी है इनको जिम्मेदारी बैटिंग और बॉलिंग और फील्डिंग से करना पड़ेगा ताकि नेपाल टीम किसी ना किसी टीम को हराए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में और पूरा दुनिया में नाम रोशन करेगा। नेपाल टीम खाली टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में खाली ऐसे फोटो और पिक्चर खिंचाने नहीं गया है, बड़ा उलट फेर करने गया, बड़े टीम को हराने के लिए Nepal team T twenty world cup में जाएगा। नंबर चौदह पे गाइस ललित राजवंशी, ललित राजवंशी को लेकर जाया जाएगा क्योंकि एक स्पिनर बहुत जरूरी है, क्योंकि स्पिनर हमारे पास नहीं है, संदीप लामिछाने नहीं है। संदीप लामिछाने अभी पता नहीं जाएंगे नहीं जाएंगे, तो ललित राजवंशी जाएंगे तो ललित राजवंशी को जिम्मेदारी रहेगा कि वो आप अच्छे से वापसी करें यार, विकेट लेके दे Nepal team को और मैच भी जिताएं, क्योंकि ज़्यादा रन पड़ रहा है, इन पे दारो मदार रहेगा। T twenty world cup में मिडल में आके विकेट लेके दे तभी जाकर Nepal team मैच जीत सकता है, क्योंकि मिडल में जब तक विकेट नहीं लेंगे जब तक Nepal team मैच नहीं जीत सकता। तो ललित राजवंशी को भी मौका मिलेगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में खेलने के लिए, पहली बार वर्ल्ड कप खेलेंगे, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेलेंगे, जो कि सपना हर किसी का होता है। ये सब खिलाड़ी सपना पूरा भी हो जाएगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेलने का, जो कि 10 साल बाद पहले जो सपना देखे थे ये सब खिलाड़ी देखे थे, आज वो लोग का सपना पूरा हो जाएगा, जून में पूरा हो जाएगा और जाएं और खेलें और Nepal team को मैच जिताएं और दुनिया में नाम रोशन करेगा Nepal team का। जो लास्ट खिलाड़ी है गाइस वो हर किसी को मालूम है, मैं इनमें इस लास्ट खिलाड़ी को मैं जो रख रहा हूँ वो है विनोद भंडारी। विनोद भंडारी ओपनिंग भी कर लेते हैं, इसमें चार ओपनर जो मैं बताया था इसमें शामिल किए मैं किया हूँ विनोद भंडारी को, चौथा ये ओपनर है विनोद भंडारी, पहला ओपनर कुशल भुर्तेल, दूसरा ओपनर आरिफ शेख, तीसरा ओपनर अनिल कुमार शाह, चौथा ओपनर गाइस विनोद भंडारी। तो ये चारों ओपनर हैं, ये चारों ओपनर को मौका मिलेगा। अब किसको खिलाया जाएगा किसको नहीं खिलाएंगे वो जब मैच स्टार्ट होगा तो बात करेंगे किसको मौका मिलना चाहिए किसको मौका नहीं मिलना चाहिए। बिल गाइस विनोद भंडारी, विनोद भंडारी का भी फॉर्म अभी लगा हुआ है, शानदार फॉर्म है। क्योंकि गाइस मैं इसलिए बता रहा हूँ, ये जो पंद्रह खिलाड़ी मैं बता रहा हूँ, पंद्रह से सोलह खिलाड़ी जो बता रहा हूँ, क्योंकि लगातार ये लोगों को खिलाया जा रहा है, लगातार ये लोग को मौका दिया जा रहा है, दूसरे खिलाड़ी को मौका नहीं दिया जा रहा है, लगातार इसमें खिलाड़ी को मौका दिया जा रहा है, लगातार खिलाया जा रहा है। अब बोलोगे आरिफ शेख को नहीं डाले हो क्योंकि आरिफ शेख का जगह नहीं बन रहा है गाइस, राशिद खान का जगह नहीं बन रहा है, इसमें नहीं बन रहा तो कैसे डाल दे बताइए। आप बोलोगे कि देव खनाल को नहीं डाले, देव खनाल को मौका नहीं दे रहे हो, तो देव खनाल कैसे डाले यार। पंद्रह खिलाड़ी तो गाइस सेलेक्ट हो जाते हैं, तीन खिलाड़ी आप रिजर्व में डाल सकते हो, तीन खिलाड़ी को आप नाम ले रहे हो, सकता है इसमें देव खनाल हो सकते हैं, राशिद खान हो सकते हैं, इसमें हो सकते हैं कोई और खिलाड़ी को मौका दिया जा सकता है, हो सकते हैं सागर ढकल हो सकते हैं, ये सब खिलाड़ी को मौका दे सकते हैं नेपाल can board. अब गाइस सबसे बड़ा जो झटका Nepal team को अगर लगेगा, संदीप लामिछाने नहीं जाएंगे तो बहुत बड़ा झटका लगेगा Nepal team को। लेकिन संदीप लामिछाने को मैं रख रहा हूँ, सोलह में रख रहा हूँ, ड्रॉप में डाल रहा हूँ, संदीप लामिछाने को मौका मिलना चाहिए, संदीप लामिछाने का केस खत्म होना चाहिए। अगर संदीप लामिछाने नहीं जाएंगे तो Nepal team को बहुत बड़ा झटका लगेगा गाइस। जो मैं पंद्रह खिलाड़ी आपको बताया हूँ गाइस, ये फाइनल खिलाड़ी होंगे, ये फाइनल पंद्रह हो सकते हैं T twenty world cup squad के लिए। क्यों, आपको क्या लगता है कौन नया स्क्वाड हो सकता है और कौन खिलाड़ी को ऐड कर सकते हैं? तो गाइस मैं जो बता रहा हूँ, जो मेरा तजुर्बा, जो मैं देख रहा हूँ, ये खिलाड़ियों को मौका दिया जा रहा है, यही खिलाड़ी पंद्रह खिलाड़ी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में सेलेक्ट किया जाएगा। जब आप देख लेना, जब स्क्वाड आएगा तो आप देख लेना मेरा बात सही है या मेरा बात गलत है। तो आपको गाइस ये स्क्वाड कैसा लगा तो आप कमेंट कर सकते हो, अपना राय भी दे सकते हो। आपके पास कोई स्क्वाड है तो आप भी बना के डालो, कौन कौन खिलाड़ी को मौका मिलना चाहिए, तो उसके बारे में बाद में बात करूंगा, उसके बारे में वीडियो बनाऊंगा। पहले आप, आप तो डालो तो आपका स्क्वाड क्या है, कौन कौन खिलाड़ी को मौका मिलना चाहिए, तब हम बात करेंगे ना। तो जो मेरा बेस्ट स्क्वाड था, जो पंद्रह खिलाड़ी फाइनल हो सकते हैं, ये मैं आपको बता दिया हूँ गाइस। तो अगर आपको पंद्रह खिलाड़ी अच्छे लगे होंगे तो कमेंट भी करो, लाइक भी करो, सब्सक्राइब भी करो, फॉलो भी करो। Thank you for watching guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।